24 जून से शुरू हो रहे अठारवी लोगसभा के पहले सिस्टिय सत्र को लेकार रक्षा मंत्री राजनाद सिंग के घर पर NDA के बैठक हुई इस बैठक में स्पीकर और जपुटी स्पीकर के पत को लेकर चर्चा हुई विपक्ष ने भी स्पीकर जपुटी स्पीकर पत के लिए दावा ठोग दिया है और सूत्रों के मताबिक इंडी गड़बंदन स्पीकर और डिप्टी स्पीकर पत के लिए अपना उमीदवार ख़़ा कर सकता है देखे ये रपूर 18 लोकसभा का पहला सत्र अगले हफते यानि 24 जून से शुरू होने वाला है ये सत्र नौ दिन यानि 3 जुलाई तक चलेगा 26 जून से लोकसभा स्पीकर के चुनाव की प्रक्रिया शुरू होगी सुत्रो के हवाले से खबर है कि बीजेपी ओम बिल्ला को दूसरी बार स्पीकर बना सकती है वहीं सुत्रो के मुदाबिक चंद्रबाबु नाइडू की टीडीपी और नितीश कुमार की जेडियू स्पीकर पद मांग रही है विपक्षी खेमा इंडिया गुट भी लोकसभा में मजबूत स्थिती में है ऐसे में उसे उमीद है कि डिप्टी स्पीकर पद विपक्ष के किसी सांसत को मिलेगा अगर विपक्ष के सांसत को डिप्टी स्पीकर पद नहीं मिलता है तो विपक्षी खेमा स्पीकर पद के लिए अपना उमीदवार उतारेगा डिप्टी स्पीकर का पद विपक्ष को देने की परंपरा रही है सुलावी लोकसभा में NDA में शामिल थंबी दुरई को पद मिला था अन्नाद्र मुक के थंबी दुरई को डिप्टी स्पीकर का पद मिला था सत्रहवी लोकसभा में किसी को डिप्टी स्पीकर नहीं बनाया गया लोगसभा में डिप्टी स्पीकर का पद काफी एहम होता है डिप्टी स्पीकर का पद सदन में ताकत का प्रतीक सत्ता धारी पाटी या विपक्ष की ताकत का प्रतीक लोगसभा के कामकाज पर स्पीकर का कंट्रोल सम्विधान में स्पीकर के साथ डिप्टी स्पीकर का पद स्पीकर डिप्टी स्पीकर के चुनाव का भी प्रावधान स्पीकर की गैर मौजूद्गी में डिप्टी स्पीकर का रोल एहम 24 जून से 18 लोकसभा का पहला सत्र शुरू होने जा रहा है 26 जून को लोकसभा अपने नए अध्यक्ष का चुनाव करेगी माना जा रहा है कि स्पीकर के चुनाव में विपक्ष भी अपना उमीदवार खड़ा कर सकता है इस लोकसभा चुनाव में बीजेपी के नित्यत्र वाले अंडिये ने 293 सीटों पर जीत हासिल की है जबकि इंडिया गटबंधन को 234 सीटे मिली है सूत्रों की माने तो अगर विपक्षी गलों को डिप्टी स्पीकर का पद नहीं दिया गया तो वे स्पीकर पद के लिए अपना उमीदवार खड़ा कर सकते हैं इसे लेकर अंतिम नेड़ने संसस सत्र शुरू होने से पहले लिया जाएगा न्यूज 18 के लिए भ्यूरो रिपोर्ट